सो अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है आप सबके। अच्छा देखिए, आज जो है वो काफ़ी मेजर न्यूज़ है, सीपीआई इन्फ्लेशन, ठीक है। और इन्फ्लेशन को समझने से के लिए जो ना मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ कि मार्केट्स किस तरीके से जो है ना वो मतलब बिजनेस साइकिल्स होती हैं। और अभी तेरह मिनट है सीपीआई के अंदर। मैं यूएस कम्युनिटी के साथ भी एक्टिव हूँ, अ, वहाँ भी हमारी चल रही है। मैं एक मिनट उसको म्यूट कर देता हूँ जी। अच्छा देखें, सीपीआई के लिए जो है ना वो सीपीआई के लिए जो है ना हमारे पास क्या है ऑप्शन कि हम इसको किस तरीके से ट्रेड करें। सबसे पहले समझें सीपीआई है क्या। सीपीआई जो है ना वो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, ठीक है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का मतलब क्या है? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का मतलब ये है कि जो एक बास्केट होती है अलग-अलग चीज़ों की, जिसमें दाल, चीनी, ऑयल, घी, चावल, आटा और जो है वो मैदा, इन सारी चीज़ों की एक बास्केट्स होती है। और उस बास्केट्स की जो प्राइस होती है, उस प्राइस में अगर इंक्रीज आ जाता है, अगर उस प्राइस में अगर इंक्रीज आता है तो मतलब इन्फ्लेशन बढ़ रही है, मतलब महंगाई बढ़ रही है, ठीक है। इन शॉर्ट महंगाई बढ़ रही है। अगर उस सीपीआई इन्फ्लेशन के अंदर, अगर उस सीपीआई इन्फ्लेशन के अंदर कमी आती है तो इसका मतलब महंगाई कम हो रही है। अब इसके दो सिनेरियोज है, मैं थोड़ा सा क्विकली इसको बता रहा हूँ। मैंने इस पे काफ़ी दफ़ा सेशंस किए हुए हैं, काइंडली आप अपने वीडियोस ऑफ कर दें। मैंने इस पे काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो सेशंस किए हुए हैं, आप लोग अगर इसको ज्वाइन करें तो आपको काफ़ी बेनिफिट होगा। देखिए, सीपीआई महंगाई का बढ़ना और महंगाई का कम होना डिपेंड करता है कुछ फैक्टर्स के ऊपर, ठीक है। और इससे क्या रिजल्ट निकलता है। देखिए, महंगाई हमारी तब बढ़ती है जब परचेजिंग पावर बढ़ता है, ठीक है। जब परचेजिंग पावर बढ़ता है तो महंगाई हमारी बढ़ती है, ठीक है ना। और जब परचेजिंग पावर कम होता है तो महंगाई हमारी कम होती है। अब ये एक मेन रीजन है, ठीक है। और ये परचेजिंग पावर कब बढ़ता है? जब अनएम्प्लॉयमेंट, जब अनएम्प्लॉयमेंट कम हो जाए, जब अनएम्प्लॉयमेंट कम हो जाए, ठीक है, या एम्प्लॉयमेंट जो है ना बढ़ जाए, मतलब बेरोजगारी खत्म होगी तभी तो परचेजिंग पावर बढ़ेगा, और परचेजिंग पावर बढ़ने की वजह से क्या होगा, हमारी जो है ना वो इन्फ्लेशन बढ़ने के चांसेस होते हैं। अब इसकी सिंपल सी एग्जांपल दूं, एक घर के अंदर दस भाई थे। आ, पहले जो है ना वो चार भाई अपना बेरोजगार, छह भाई बेरोजगार थे, चार जो है ना वो जॉब पे थे। तो जो घर पे जो दूध की कंज्यूम कंजम्पशन थी, जो मिल्क की कंजम्पशन थी वो कम थी। जो जो बेरोजगार भाई थे वो क्या करते थे, सिर्फ कोशिश करते थे दूध में पानी मिलाएं और चाय के लिए इस्तेमाल करें। लेकिन जो जॉब वाले थे, जो जॉब वाले थे जिनके पास पैसा बहुत था, वो खुद भी पीते थे, उनकी बीवी भी दूध पीती थी और उनके बच्चे भी दूध पीते थे। लेकिन जैसे ही उन छह भाइयों में से चार को और जॉब मिली तो अब दूध की कंजम्पशन बढ़ गई, दूध की डिमांड बढ़ गई। डिमांड बढ़ने से क्या हुआ, अब वो जो चार भाई हैं, मतलब टोटल आठ भाई, वो दूध पी भी रहे हैं, चाय भी पी रहे हैं, कॉफी भी पी रहे हैं, उसकी बेगम जूस भी पी रही है रोजाना रात को सुबह उठ के जूस भी पी रही है।
और उसके बच्चे भी दूध पी रहे हैं, बिल्कुल कोई हॉर्लिक्स मिला रहा है। इन शॉर्ट कंजम्पशन बढ़ रही है, डिमांड बढ़ रही है, तो प्राइस बढ़ेगी, ठीक है, प्राइस बढ़ेगी। प्राइस बढ़ने का मतलब क्या है, महंगाई, ठीक है। अब महंगाई, जब प्राइस बढ़ती है तो हमें क्या करता है, प्राइस महंगाई को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास एक टूल है जिसको हम कहते हैं इंटरेस्ट रेट, ठीक है। इंटरेस्ट रेट को हमें बढ़ाना पड़ता है, इंटरेस्ट रेट को हमें बढ़ाना पड़ता है। इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने का मतलब क्या है, ये आठ भाई थे, आठ भाई में से जब आ- आठ भाई जब कमा रहे हैं तो हम चाहते हैं कि ये फजूल खर्ची ना करें और ये क्या करें, अपने पैसे को, अपने अमाउंट को, अपनी सेविंग, अपने स्पेंडिंग्स को कम करके अपनी सेविंग्स को बढ़ा दें, ठीक है। सेविंग्स को वो कब बढ़ाएंगे, जब उन्हें अट्रैक्टिव इंटरेस्ट रेट्स मिलेंगे, ताकि वो बैंक में डिपॉजिट करें और उनके फंड्स जो है ना वो उनको एक एक्स्ट्रा इनकम जनरेट करके दे, तो हम इंटरेस्ट रेट को बढ़ाएंगे, ठीक है। अब इंटरेस्ट रेट्स बढ़ने से क्या होता है, यूएस डॉलर जो है ना वो स्ट्रांग होता है, और जो यूएस डॉलर के स्ट्रांग होने से क्या होता है, जितनी भी करेंसीज यूएसडी के अगेंस्ट ट्रेड कर रही हैं वो डाउन जाती हैं, जैसे कि गोल्ड हो गया, जैसे कि जो है ना वो आपका यूरो हो गया, आपका जेपीवाई हो गया, ये सब डाउन जाती हैं। और अगर हमें लग रहा है कि भाई महंगाई कम आई है, तो महंगाई कम आई है तो अब हम इंटरेस्ट रेट को कम करेंगे। इंटरेस्ट रेट को कम करने से क्या होगा, यूएसडी की वीकनेस आएगी, यूएसडी में वीकनेस आने से स्टॉक्स और ये सारी चीजें ऊपर जाएंगी। ये तो हो गया करेंसी का। अगर स्टॉक्स की बात करें, देखें अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो इंटरेस्ट रेट के बढ़ने से क्या होगा, कंपनीज के एक्सपेंसेस भी बढ़ते हैं। कंपनीज के जब एक्सपेंसेस बढ़ेंगे तो उनका प्रॉफिट कम होगा, और वो क्या करेंगे, जो उनके पास कॉस्ट अपनी कट करने के लिए वो ले ऑफ की तरफ जाएंगे, अनएम्प्लॉयमेंट्स की तरफ जाएंगे। अनएम्प्लॉयमेंट्स में जाने के से क्या होगा, ताकि जो लोग जिनकी बाइंग पावर बढ़ी थी एम्प्लॉयमेंट बढ़ने की वजह से, वो लोग जब अनएम्प्लॉयड होंगे तो उनकी बाइंग पावर भी कम होगी और कंपनी के प्रॉफिट्स भी इंक्रीज होंगे। और अगर इंटरेस्ट रेट जो है ना वो बढ़ता है तो लोग जो नॉर्मली इन्वेस्टर हैं, ये तो कंपनीज का जो है ना वो क्या, जो नॉर्मल इन्वेस्टर्स हैं वो क्या करते हैं, नॉर्मल इन्वेस्टर जो है ना वो स्टॉक्स में से अपनी पोजीशंस को क्लोज करके यूएस डॉलर्स के अंदर जो है ना वो इन्वेस्टमेंट्स लेके चलते हैं। और सेकंड बात, यूएस के जो इंटरेस्ट रेट है और जो बॉन्ड्स की मार्केट है वो भी इनवर्स जो है ना वो कोरिलेटेड है, नेगेटिव कोरिलेशन है। अगर बॉन्ड मार्केट इंटरेस्ट रेट अब बढ़ेगा तो बॉन्ड्स की प्राइस नीचे चली जाती है। अब ये थोड़ा सा आपको अनयूजुअल लगेगा, लेकिन मैं जीरो कूपन बॉन्ड्स की बात कर रहा हूँ। ये आप कभी जब आप इसमें ट्रेजरीज और बॉन्ड्स का कभी पूछना डिटेल में, मैं आपको एग्जाम्पल इसकी एग्जाम्पल्स के साथ बता दूंगा। I am talking about the zero coupon bonds, ठीक है। बॉन्ड मार्केट और यूएस डॉलर की मार्केट जो है ना वो इंटरेस्ट रेट की मार्केट नेगेटिवली कोरिलेटेड है, ठीक है। ये तो हो गया हमारा एक लिटिल बिट एक्सप्लेनेशन। इसकी थोड़ी सी समरी अगेन मैं आपको बता देता हूँ क्या है भाई। सीपीआई, अगर सीपीआई अगर सीपीआई ज्यादा आता है फ्रॉम सेंसस, फ्रॉम एस्टिमेशंस, जो एस्टिमेट है उससे ज्यादा आता है तो मतलब क्या हुआ, इंटरेस्ट रेट को या तो बढ़ाया जाएगा या फिर उसको कट नहीं करेंगे। अभी क्या बात चल रहा है, अभी सिनेरियो चल रहा है इंटरेस्ट रेट को कट करने की ऑलरेडी बहुत ज्यादा हाई है। अब अगर सीपीआई कम आता है, अगर अपन सीपीआई हमारा कम आता है तो इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने की बात नहीं चल रही, कट करने की बात चल रही है, तो वो कट कर देंगे, ठीक है। इंटरेस्ट रेट अगर कट नहीं होता या बढ़ा दिया जाता है, बात दोनों की सेम है, ठीक है ना। इंटरेस्ट रेट अगर कट नहीं होता है, बढ़ा दिया जाता है, तो क्या होगा, हर वो पेयर जिसमें ऐसे इस तरीके से है जैसे कि यूरो यूएसडी, गोल्ड यूएसडी, ये सारे क्या होंगे, ये सारे अगर इंटरेस्ट रेट्स जो है ना वो हा, ये कट नहीं करते, सीपीआई हाई आता है तो ये डाउन जाएंगे, ठीक है, ये सेल में जाएंगे। और हमारे जो इस तरीके के पेयर्स हैं जिसमें जो है ना यूएसडी फर्स्ट पे आ रहा है, ये अप जाएंगे और स्टॉक्स भी जो है ना वो डाउन जा सकते हैं, ठीक है, स्टॉक्स एंड इंडिसेस भी डाउन जा सकते हैं और ये इसका बिल्कुल जो है ना वो इनवर्स होगा, ठीक है। ये तो हो गया। सेंसस क्या है हमारे पास, वो ये है कि हमारे पास मंथ ऑन मंथ सीपीआई है 0.2, ठीक है। अगर 0.3 से ज्यादा आ जाता है तो ये फर्स्ट सिनेरियो जो है ना वो एप्लीकेबल है, और अगर 0.2 ही आता है या 0.2 से कम आ जाता है तो ये वाला सिनेरियो एप्लीकेबल है। सीपीआई ईयर ऑन ईयर को भी देखना है, ये मंथ ऑन मंथ बेसिस पे चल रहा है, वाई ओ और वाई स्लैश वाई का मतलब क्या है, ईयर ऑन ईयर बेसिस। इसमें क्या है 2.9 टू 3%, अगर 3% से ज्यादा आ जाता है तो ये वाला एप्लीकेबल है, अगर नहीं आता तो ये वाला एप्लीकेबल है। बाकी कोर सीपीआई, ये कोर सीपीआई है। कोर सीपीआई में क्या है, जो हाई वॉलेटाइल जैसे फूड एंड एनर्जी को निकाल देते हैं और उससे जो है ना वो एस्टिमेट लगाते हैं, तो वो भी जो है ना सेम ही एप्लीकेबल होगा। हम इसको और इजी देखने के लिए ना एक और वेबसाइट है जिसपे बहुत अच्छा से जो है ना बता रहे होते हैं, वो है हमारी Forex फैक्ट्री। ये सबसे ज्यादा यूज होने वाली है, but I am also using the different website जिससे थोड़ा सा आइडिया और अच्छा हो। तो कोर सीपीआई ये है जो 4 मिनट के अंदर डेटा आने वाला है, ठीक है। और आ, हमारा जो सेकंड है वो है सीपीआई मंथ ऑन मंथ, और थर्ड है हमारा सीपीआई ईयर ऑन ईयर। अब देखें, मैं आपको कभी भी ये नहीं बोलूंगा कि आप ट्रेड ले लो अभी, बाय में ले लो, सेल में ले लो, it it's it's just a pure gambling. वो एक वीडियो आपने देखी थी ना, वो एक बंदे ने पहले से ट्रेड लगाई हुई थी बाय में और एकदम मार्केट जो है ना वो सेल में चली गई और फिर वो उई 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 करता हुआ जो है ना जा रहा था, बहुत ज्यादा मीम बनी। But this is purely a gambling, हमें गैम्बलिंग नहीं करनी, हम प्रॉपरली जो है ना मार्केट को एनालाइज करेंगे, प्रॉपरली चीजों को देखेंगे एंड then जो है ना फिर हम जाएंगे। कल मैंने स्विंग ट्रेड्स काफी सारी शेयर की थी इन US Stock मार्केट, सारी ट्रेड्स बहुत अच्छे प्रॉफिट्स में गई हैं, सारी ट्रेड्स बहुत अच्छे प्रॉफिट्स में गई हैं। अब जैसे ये देखें, ये मेरा आपके सामने ही है, सारी स्क्रीन्स मेरे आपके सामने है, ये यूएस की वॉच लिस्ट है मेरी। यहाँ पर मैं अभी स्पाई को लगाता हूँ क्योंकि मैं मोस्टली यूएस से देख रहा हूँ। ये देखिए, जब फंडामेंटल डेटा आना होता है ना तो मार्केट ऑलमोस्ट फ्लैट होती है, ठीक है, मार्केट ऑलमोस्ट जो है ना बिल्कुल फ्लैट होती है। ये हमारा जो है ना बहुत मेजर चीज होती है जिसको हम एनालाइज कर सकते हैं। 10 मिनट के अंदर भी देखें आप बिल्कुल फ्लैट है, नो मूवमेंट, क्योंकि CPI is the major, CPI is the king. Second जो है ना हम अगेन जो है ना वो देखते हैं कि क्यू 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 के अंदर क्या जो है ना वो इंडिकेशंस होंगी। चार मिनट के अंदर अभी हमें डेटा आ भी जाएगा, टेन मिनट में ही चेक करेंगे। ये हमारा US Stocks का हो गया। अच्छा, वैसे मैं अपनी तीन स्क्रीन्स लगाता हूँ, लेकिन अभी जो है ना मैं राइट now trading market एक घंटे बाद ओपन होगी, तो हम अभी इसको नॉर्मली इसी तरीके से रखते हैं। सेकंड, हम Forex की तरफ चले जाते हैं, आरजीएम Forex करेंसीज के, और गोल्ड को चेक करते हैं। अगर सीपीआई हाई आया तो गोल्ड डाउन जा सकता है। देखिए इसी वजह से गोल्ड भी मूव नहीं कर रहा। अभी आपको कुछ नहीं करना, आपको just you need to watch, बस वॉच करो, कुछ भी नहीं करो, वॉच करो। जैसे कि ये यूरो जीबीपी यूएसडी का पेयर है, ये जो है ना ये क्या होगा, जीबीपी यूएसडी अगर हाई आया ना ये डाउन चला जाएगा, और ये जो यूएसडी जेपीवाई है ये अप चला जाएगा। ठीक है, इस, आपको आइडिया लगाना आना चाहिए कि स्ट्रेंथ कहाँ पे आ रही है और जो है ना वीकनेस कहाँ पे आ रही है। जैसे यहाँ पे एक डी एक्स वाई भी हम यूज करते हैं in order to analyse the market. D X Y is dollar strength, ठीक है, D X Y is dollar strength, ये यहाँ पे आ गई। अब ये सारी चीजें इस पे बेस कर रही हैं। अगर इंटरेस्ट रेट हाई आया ये ऊपर जाएगा और डाउन आया, कम आया सी इन्फ्लेशन तो ये नीचे जाएगा। ठीक है। अच्छा, थर्ड हम Crypto भी इसका इम्पैक्ट लेती है, तो आप Crypto को भी इसमें वॉच कर सकते हो। मोस्टली आप अगर Crypto ट्रेडर हो तो यार बीटीसी को ही वॉच करो एंड that's it. BTC जो है ना वो सारी चीज़ों की वो है। बाकी ये मेरे कुछ आ, कल के जो है ना वो आ, आ, वो थे स्टॉक्स थे जिसमें मैंने फंडामेंटल ट्रेड्स शेयर की थी, इनको भी हम बाद में चेक करेंगे कि क्या इम्पैक्ट होता है। ठीक है, this is the CPI inflation. I hope कि मैंने आपको काफी डिटेल के अंदर ये समझा दी और ये मैंने थाउजेंड ऑफ टाइम्स जो है ना इस चीज को एक्सप्लेन कर दिया है। अब देखें तकरीबन सीपीआई अभी आने में एक डेढ़ मिनट है, तकरीबन 20 से 30 सेकंड बाद ये क्या होता है यहाँ पे जो है ना वो अपना अपडेट होती है। ठीक है, एक हमारे पास है अर्निंग्स यूएस इकोनॉमी कैलेंडर और दूसरा हमारे पास है एक Forex लाइव। तो ये भी अच्छी है अगर आप इसको भी यूज करना चाहें। इस पे थोड़ा जल्दी आ जाता है, मतलब इस पे पाँच से छह सेकंड के अंदर डेटा अपडेट हो जाता है। सही है, तो ये चीज़ भी आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं if you want to use forex live, और जो है ना अगर आप कोई भी यूज़ करना चाहें तो आप कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा अब हम अपना इधर भी चेक कर लेते हैं इनके सेंसेस क्या हैं। अच्छा सवाल जो भी हैं यार हम इस सेशन के बाद में देखेंगे, व्हाट्सएप वाले भी और यहाँ वाले भी। ठीक है, देखिए मेरे पास तो टाइम भी यूएसए का है, मेरे पास तो टाइम भी, अब मैं बिल्कुल भी जो है ना इस पे लेके नहीं बैठा होता, और मोस्टली मेरी कोशिश होती है कि मैं ट्रेड ना करूं, मैं मोस्टली ट्रेड ही नहीं करता, क्योंकि देखिए बिल्कुल जब चीज़ें ही अपना नॉर्मली बिल्कुल आ, उस पर चली जाती हैं, बेस करती हैं some future certain and uncertain events, तो इसको वैसे हम कॉन्टिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट में ले जाते हैं। कॉन्टिंजेंसी जब हाई हो जाती है कि भाई डिपेंड कर रहा है, सारी चीज़ें डिपेंड कर रही हैं, यार ये लोड नहीं हो रहा, I don't know.
ये लोड नहीं हो रहा, इसको छोड़ दो। ये वाली बहुत अच्छी है, सेंसस यहाँ से भी पता चल, डेटा यहाँ से पता चल जाता है, एंड then यहाँ से, और बाकी मेरे पास ट्वीट्स भी आ जाते हैं। अब पंद्रह सेकंड है, अब देखें, अब आपको ना कोई रश नहीं करना। अच्छा, इसके बाद आपके सेंसस के डेटा आने के बाद दस पंद्रह मिनट जब वॉलेटिलिटी कम होती है, जो मार्केट्स ब्रेकआउट देती है ना, वो ब्रेकआउट बहुत सॉलिड होते हैं, वो बहुत अच्छे होते हैं, फिर आप अपने प्रीवियस ट्रेंड को कर सकते हैं। अब ये देखिए पेंडिंग में चला गया। अच्छा, वहां पे चार्ट्स के अंदर जो है ना अभी ऊपर नीचे वाली बड़ी बड़ी कैंडल्स बन गई होंगी, मैं अभी नहीं देख रहा, जब तक डेटा नहीं आ जाता प्रॉपरली हम उसको नहीं देख सकते। अब इसका एक्चुअल रिजल्ट देखते हैं क्या आता है। यहाँ पे देखें अभी तक लोड नहीं हुआ है, तकरीबन पच्चीस सेकंड हो गए, अभी तक लोड नहीं हुआ डेटा। It means कि भाई ये ये ऐसा है ही नहीं, ये चीज़ ऐसी है ही नहीं जैसे नॉर्मली बता रहे होते हैं कि न्यूज़ आने से एक मिनट पहले बाय कर लो सेल कर लो। और डेमो में तो होती, डेमो में तो हो जाती है, रियल में होती भी नहीं है। मैंने आपको लोगों को बताया हुआ है लिक्विडिटी वैक्यूम और लिक्विडिटी के कॉन्सेप्ट बताए हुए हैं। अब अभी तक ये अपडेट नहीं हुई, अब या तो बहुत ज़्यादा ब्लड होगा या फिर बहुत ज़्यादा जो है ना वो होगा। बाकी देखते हैं यहाँ पे क्या जो है ना वो सिनेरियो बनता है। अच्छा, मतलब ये कि इतना ज़्यादा वेरिएशन नहीं आया है, ऑलमोस्ट सेम सेम ही आई है। ये देखें कोर सीपीआई 0.2, 0.2, सीपीआई 0.2 और ये वाली जो है ना वो कम होके आई है, मतलब इन्फ्लेशन कम होके आया है। तो ये क्या है, ये आप लोगों को जो है ना वो मतलब इंटरेस्ट रेट्स को जो है ना, अब जो जो हमारा सिनेरियो क्या था कि इन्फ्लेशन कम है तो इंटरेस्ट रेट्स कट करने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे, लेकिन इतना बड़ा वेरिएशन नहीं है, ठीक है, इतना बड़ा वेरिएशन नहीं है। तो इस पर अगर हम मार्केट को देखें तो देखें इतना बड़ा इम्पैक्ट भी नहीं है, बीटीसी पे इतना बड़ा इम्पैक्ट नहीं है क्योंकि इतना बड़ा वेरिएशन नहीं है। और ये डी एक्स वाई ऊपर जा रहा है। और देखें जब इस पे ब्लाइंडली भी आपको नहीं करना, आपको दूसरी चीज़ों को भी फोकस करना होता है और दूसरी चीज़ों को भी, क्योंकि अभी बिल्कुल लाइन आया है, जो वो एक्सपेक्ट कर रहे थे वही आया है रिजल्ट, इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया। अब आप क्या है, आपका जो प्रीवियस ट्रेंड है या जो प्रीवियस टेक्निकल ट्रेंड्स चल रहे हैं ना, मार्केट मोस्टली उसको फॉलो करती है, लेकिन डी एक्स वाई ऊपर जा रहा है, it means ये कि जो भी पेयर्स हैं वो डाउन जा रहे हैं, ठीक है ना। अब इतना बड़ा डिफरेंस नहीं आया तो फिर इस पे आप क्या करोगे, इस पे जो है ना वो आप अब नॉर्मली ब्लाइंडली ट्रेड्स नहीं करोगे, आप वेट करोगे कि मार्केट किस तरीके का जो है ना वो इम्पैक्ट दे रही है, लेकिन ये नीचे की तरफ जा रहा है। अब जो सेकंड थिंग जो इम्पोर्टेंट है ना वो ये है कि जिस वेबसाइट से या जिस इदारे से ये डेटा आता है ना, जिसको डीएलएस कहते हैं, उस इदारा इस, इस पे कमेंट्स भी करता है, ठीक है ना, वो इदारा इस पे कमेंट्स भी करता है, तो वो कमेंट्स इंपॉर्टेंट होते हैं कि वो लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अब गोल्ड अभी नीचे जा रहा है लेकिन इतना ज़्यादा इम्पैक्ट मार्केट ने नहीं लिया। यूरो यूएसडी को आप देखोगे तो वो जो है ना, अच्छा मैंने डी एक्स वाई में एक ट्रेड दी हुई थी, बाई साइड की मेरी डी एक्स वाई में एक ट्रेड थी और मैंने रीज़न बताया था कि मैंने ये फोर आवर पे बाय की, ये just a pure fundamental trade थी, ठीक है, pure fundamental trade और सॉरी टेक्निकल ट्रेड थी on the basis of VSA, ठीक है, on the basis of VSA मैंने इस पर ट्रेड दी थी, जो मेरे ख्याल से तो अभी तक तो सही जा रही है, ठीक है। अच्छा जीबीपी यूएसडी अगेन देखें वही डाउन, और एयूडी यूएसडी भी डाउन होगा, यूएसडी जेपीवाई अप होगा, ये देखें।
ठीक है, यूएसडी कैड भी आप होगा। मैंने एक स्टूडेंट ने मुझसे एक सवाल एक भेजा भी था, मैंने उससे कहा था कि डॉलर में स्ट्रेंथ एक्सपेक्टेड है और वो जो है ना ऊपर जा सकता है। अब ये देखें क्यू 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 भी डाउन आया है, लेकिन इतना ज़्यादा मार्केट ने इम्पैक्ट नहीं लिया। ये है E T F, you Nasdaq का ई टी एफ है, और ये है हमारा स्पाई का यूएस 500 का ई टी एफ है। So this is how markets work. अब देखो इतना बड़ा वेरिएशन नहीं आया, अगर इतना बड़ा वेरिएशन आता ना तो ये अभी तकरीबन 10-15 डॉलर गिर जाना था और गोल्ड भी बहुत हैवीली गिर जाना था, तो इतना बड़ा वेरिएशन नहीं है। इस पे आप ब्लाइंडली जो है ना वो बिलीव नहीं कर सकते इस डेटा के ऊपर। अब आप इसको अपनी जो प्रीवियस analysis है, क्योंकि हम देखें प्रिविलेज देंगे फंडामेंटल को ओवर टेक्निकल और हर चीज़, हम फंडामेंटल को प्रिविलेज देंगे। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशनल ट्रेडर्स हैं वो सारे फंडामेंटल्स को ही वॉच कर रहे होते हैं। तो ये थी सीपीआई की जो है ना वो analysis. आप इस analysis को अपने पास नोट करें और जो प्रीवियस डेटा थे आप सीपीआई के उसको जाके चेक करें, जैसे जनवरी 11, फेब, मार्च, ये पूरी जो है ना वो स्केड्यूल बना हुआ है, इस वाले पे जाके चेक करें क्या ये analysis सही हुई थी या नहीं हुई थी। आपको यहाँ से डेटा मिल जाएगा सारा। इस पे बैक टेस्टिंग देख करना आपका काम है। तो यहाँ पे देखें ना, माइनस फोर्टीन ही जो है ना वो आ, इसका आया है और विद इन दी सेंसेस आया है, तो इतना ज़्यादा जो है ना वो एक्सपेक्टेड नहीं है कि बहुत ज़्यादा हमें वेरिएशन नज़र आए मूवमेंट्स के अंदर। अच्छा, इसके अलावा आपका कोई सवाल हो रिलेटेड टू दी फंडामेंटल्स तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज जो है ना वो हम फिर इस सेशन को क्लोज करके और ट्रेडिंग सेशंस की तरफ ही जाएंगे जो साकिब कंडक्ट कर लेगा। मैंने ट्रेड्स दी थी ऑन जो है ना काफ़ी सारी ट्रेड्स मैंने शेयर की थी। ये रही मेरी long trades in the US stocks exchange, swing long trades, और ऑलमोस्ट जो है ना ये काफ़ी अच्छी प्रॉफिट्स में है। जैसे ये चिपोटले, चिपोटले काफ़ी अच्छे प्रॉफिट में है। इसके अलावा जो है ना वो रीले है, ये भी प्रॉफिट्स के अंदर गई। तो देखें ये सारी ट्रेड्स हमने उसी बेसिस पे जो है ना वो पिक की थी जिस बेसिस पे जो है ना मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, मैं जो आप लोगों को सिखा रहा हूँ। So this is the market works, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं, आप इनको वॉच करें, इनको देखें, समझें, एंड then जो है ना आप uh, इस पे analysis और इस पे परफॉर्मेंस जो है ना वो अपनी मेजर कर सकते हैं, ट्रेड्स कर सकते हैं। So I hope I clear all the points related to the CPI. ये वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा, आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं वेबसाइट के अंदर। एंड प्लीज़ यार, please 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 must watch the lectures, must watch the lectures, otherwise you are not going to make money from these markets. आप नहीं कमा सकते पैसा। तो अयाज साहब, ब्लैक रॉक के दिलकश, इकराम, इमरान, हारून साहब, यासीन साहब, मुताहिर, नदीम साहब, नियाज, साकिब, तुफेल, जाहिद इकबाल, सोहेब, कोई सवाल हो तो आप कर सकते हैं। इतना ज़्यादा वेरिएशन नहीं आया फंडामेंटल्स में। अब नाउ हम अपने प्रीवियस ट्रेंड्स को ही फॉलो करेंगे। ओके अयाज, कोई सवाल हो तो आप कर सकते हो।
यार इस पे मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हुई हैं, अगर आप चेक करते हो तो वो आपको बहुत फ़ायदा देंगी। देखिए you you need to learn, आपको चीज़ें सीखनी है, आपको समझनी है। ठीक है हारून साहब, मुझे इजाज़त दें आप लोग, इंशाल्लाह फिर जो है ना हम यूएस सेशन के टाइम पे मिलेंगे, because I need to update workings, I need to update many things. मैं वेट कर रहा था। इंशाल्लाह आप नियाज साहब देख लीजिएगा, बहुत हेल्प होगी। देखें सारी चीज़ें आप जब इसको समझेंगे सीखेंगे ना तो आपको बहुत सारी चीज़ें अलाइन भी नज़र आएंगी और समझ में भी आती जाएंगी। So you you need to learn, you need to learn, this is the final जो है ना वो resources, final options you have. Okay, thank you, thank you so much, thanks for your valuable time. Uh, the recording will be uploaded on the LMS. Thank you so much.